Hi guys, welcome back to food way to heart. Makar Sankranti and Lohri का फेस्टिवल जो है बिल्कुल पास में है, तो इसी को ध्यान में रखते हुए आज की हमारी ये वीडियो हमने बनाई है, जिसमें हम आपको murmura Ladoo की रेसिपी बताएंगे। I am sure murmura Ladoo देखकर बहुत से लोगों की बचपन की यादें ताज़ा हो गई होंगी। ये खास ही है जो सब लोग पसंद करते हैं खाने में, एंड इसमें हमें ज़्यादा सामान की भी ज़रूरत नहीं होगी। पर लोहड़ी और मकर संक्रांति पर तो गुड़ एंड चावल की डिशेस बिल्कुल बहुत ज़्यादा फेमस होती हैं, तो उसी को ध्यान में रखते हुए हमने ये बनाए हैं। इसके लिए सबसे पहले हम पैन में ये लाई लेंगे, जो हम बिल्कुल लो गैस मतलब फ्लेम पर इसे हम भूनेंगे। ये तीन कटोरी लिए हैं मैंने, एंड इसे भूनने का कारण ये है तीन से साढ़े तीन कटोरी हम ये ले सकते हैं। इसे हम भूनेंगे एंड फ्लेम को बिल्कुल लो रखेंगे एंड चलाते रहेंगे। इसे भूनने का कारण ये है कि इसको भूनने से जो हमारे ये murmura हैं ये क्रिस्पी हो जाएंगे और उसके लड्डू खाने में बहुत ही टेस्टी बनेंगे। इसे हम दो मिनट के लगभग ही भूनेंगे, यानी ये जलने नहीं चाहिए। पर आप हाथ में लेकर इस तरह से ये करके देखें, अगर ये आवाज़ करके ये पाउडर बन जाते हैं तो इसका मतलब ये अच्छे से क्रिस्पी हो गए हैं। और हम इन्हें एक प्लेट में निकाल लेंगे। अब हम फिर से इसी पैन को ही क्लीन करके यूज़ करेंगे। अब इसमें एक चम्मच मैंने ये घी लिया है, एक चम्मच भी नहीं, उससे भी कम ही लेंगे। ये बस इसलिए है ताकि जो लड्डू हैं वो शाइनी शाइनी बने। अब देखिए ये हम इसमें ये गुड़ डाला है, ये एक कटोरी है। जिस कटोरी से हम murmura और लाई, यानी लाई लेंगे उसी ही कटोरी से हम गुड़ भी लेंगे। तीन कटोरी या तीन साढ़े तीन कटोरी murmura में हम एक कटोरी गुड़ लेंगे, यानी अगर सौ ग्राम murmura है तो ढाई सौ ग्राम के करीब गुड़ लेना है हमें। और इस तरह से बिल्कुल लो फ्लेम के ऊपर इसे चलाएंगे। आप देख सकते हैं ये जल्दी से मेल्ट हो गया है। गुड़ को कभी भी साबुत नहीं डालना चाहिए, या तो उसे चाकू से स्क्रैप कर लें, अगर वो नहीं करना चाहते तो बेलन से इसे पीस लें। आप देख सकते हैं एक मिनट में ही ये पूरा अच्छे से मेल्ट हो गया है। अब गैस की फ्लेम को हल्की सी तेज़ कर सकते हैं, हल्की सी यानी मीडियम से भी थोड़ी कम ही तेज़ करेंगे एंड इसे चलाते रहेंगे। हम इसे गलती से भी छोड़ेंगे नहीं, नहीं तो हमारा जो गुड़ है बहुत जल्दी से जल जाता है एंड उसमें कड़वाहट आ जाती है। हम ये स्पैचुला को चलाते रहेंगे एंड अब इसका टेस्ट करेंगे, वो लड्डू बनाने की स्टेज पर जो गुड़ है पक चुका है या नहीं।
यानी
इसे चेक करने के लिए एक कटोरी में पानी लेकर मैं ये इसमें डाल रही हूँ कुछ ड्रॉप्स ये गुड़ की मटेरियल की।
अब हम इसे चेक करेंगे। ये देखिए, ये देखना है इसमें कि ये ज़्यादा स्ट्रेचनेस यानी नरम ना हो, ये हार्ड बाल बॉल बन जानी चाहिए एंड ये पानी में मिले नहीं। हमने देखा कि ये थोड़ा नरम है तो हमने फिर से इसे बीच में डाल दिया है। यानी गुड़ की कुछ ड्रॉप्स पानी में डालकर देखें, अगर वो बिल्कुल तली में ठोस बन जाती हैं तो ये लड्डू बनाने के लिए बिल्कुल सही पक चुका है। फिर से एक मिनट के लिए हमने इसे गैस पर पकाया है। और फिर से आप देखेंगे, मैं आपको ये टेस्ट करके बताती हूँ। अगर आपने ये टेस्टिंग सीख ली तो आपने ये गुड़ से बनने वाली चीज़ों को समझ लिया। अब एक मिनट उसे ठंडा होने देंगे और इसे स्पैचुला को चलाते रहेंगे ताकि इतनी देर में हमारा गुड़ जल ना जाए। अब ये देख सकते हैं आप, ये एक ठोस गोली अगर बन जाती है एंड गुड़ में पिघले नहीं यानी कलर ना आए तो इसका मतलब वो बन चुका है। मुझे हल्का सा ये नरम लगा तो मैंने इसलिए फिर से डाल दिया। मैं आपको ये दिखाने के लिए दो तीन बार दिखा रही हूँ ताकि आप अच्छे से समझ लें कि गुड़ को किस हद तक पकाना है। इस तरह से इसे चलाते रहेंगे, हम छोड़ेंगे नहीं, एक मिनट के लिए भी नहीं। या कुछ ड्रॉप्स लेकर हम इसकी इसमें डालेंगे और आप देख सकते हैं जो गुड़ है वो तली में बैठ गया है पानी की। अगर वो जाकर वहाँ पर ठोस हो जाए और हिले नहीं तो इसका मतलब है कि वो बन चुका है। आप देखिए ये गोली बिल्कुल सही से बन गई है और हमारा जो ये गुड़ था ये थोड़ा फ्रोथी हो चुका है और इसमें झाग भी आ गई है। आप गुड़ की देख सकते हैं, गुड़ का टेक्सचर चेंज हो गया है एंड कलर भी। अब ये हमारा बिल्कुल पक चुका है। हम गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे एंड ये लास्ट टाइम हम आपको दिखा रहे हैं। अब हम इसे देखेंगे, तली में बैठ गया है, आप देखिए इकट्ठा न हो चुका है एंड इसका कलर भी नहीं निकल रहा, यानी मिक्स नहीं हो रहा पानी में और बिल्कुल ठोस है, ये इकट्ठा हो गया बिल्कुल। यही स्टेज पर हम इसमें murmura मिलाएंगे क्योंकि अगर इससे हार्ड हम करेंगे तो क्या होगा, जो लड्डू है वो दांतों को ही तोड़ देंगे। हमें लड्डू को तोड़ना है, दांतों को नहीं, इसलिए इससे ज़्यादा हार्ड नहीं करेंगे। अब मैं इसमें ये मुरमुरे सारे मिला दूंगी। इसे जल्दी से मिला दें और मिक्स कर दें। अगर हम इसमें टाइम लगाएंगे तो जो मिक्सचर है हमारा वो सेट होने लगेगा, लेकिन हमें इसके लड्डू बनाने हैं और हमें एक मिनट का वक्त लगेगा, इसलिए जल्दी से इस लिक्विड में इस murmura को मिक्स करेंगे। एंड उसके बाद पानी की कटोरी लेकर हाथों में पानी लगाकर, क्योंकि ये गर्म बहुत होता है गुड़ और हाथ जलने लगेगा, एक चम्मच की सहायता से मटेरियल लेकर हाथ में हम पानी लगाकर हाथों में और इसे लड्डू बनाएंगे।
मैंने ये अपना यूटेंसिल चेंज कर लिया है। इसकी वजह ये है क्योंकि पैन काफ़ी गर्म था और उसकी वजह से गुड़ और गर्म हो रहा था। अगर मैं ऐसे बनाती तो हाथ जलने का डर था, इसलिए मैंने इसे कढ़ाई में निकाल लिया है ताकि इजीली मेरा ये मटेरियल थोड़ा सा ठंडा जल्दी हो जाए और मैं इसके लड्डू बना सकूँ। अब जल्दी से हम इसे मिक्स कर लेंगे। इसे मिक्स करके हम इसके लड्डू बनाना शुरू कर देंगे। अब मैं इसे छू पा रही हूँ। आप देखेंगे जितनी भी बड़ी बॉल आप बनाना चाहें बना सकते हैं। इस तरह से चारों तरफ से इकट्ठा करते हुए हम इसे लड्डू की शेप दे देंगे। जिस तरह से हम पिन्नी वगैरह बनाते हैं बिल्कुल वैसे ही। आप चाहें तो इसको बिल्कुल राउंड शेप भी दे सकते हैं, लेकिन मैंने पानी यूज़ नहीं किया, मैं हाथों से ऐसे ही कर रही हूँ क्योंकि मैंने यूटेंसिल चेंज कर लिया तो मेरा ठंडा हो चुका है मटेरियल। अब मैं तेज़ी से इसके लड्डू बना दूंगी। इस तरह से सारे मटेरियल के लड्डू हम बना लेंगे। हम चाहें तो हम इसकी पट्टी भी सेट कर सकते हैं, लेकिन लड्डू खाने का अपना अलग ही मज़ा है। आप देखेंगे मैंने सारे लड्डू बना लिए हैं, बाकी सब तो छोटे-छोटे हैं, पर एक लड्डू मैंने एक्स्ट्रा लार्ज बना रखा है। इसी तरह से आप भी अपनी मन मुताबिक इसको शेप एंड साइज़ दे सकते हैं। और ये हमारा बड़ा सा लड्डू जो बिल्कुल मैं सेंटर में इस तरह से सजा दूंगी। तो आप भी अपनी मकर संक्रांति सेलिब्रेट करें और इस संक्रांति पर गुड़ से बनी चीज़ें बनाएं। अब आपके लिए murmura Ladoo बनाने के लिए कुछ ज़रूरी टिप्स एंड ट्रिक्स। murmura Ladoo बनाने के लिए हमेशा अगर एक कप गुड़ लेंगे तो तीन कप हम लाई यानी मुरमुरा लेंगे। एंड गुड़ को जो है हम जब मेल्ट करें तो बिल्कुल लो फ्लेम पे करें एंड शाइन के लिए हल्का घी इसमें डालें। एंड जो लाई है उसे ड्राई रोस्ट करना ना भूलें। एंड मिक्स करने से पहले गुड़ में गुड़ को टेस्ट ज़रूर करें। जब भी पानी में उसका हार्ड बॉल बन जाए एंड वो मिक्स ना हो, उस स्टेज पर हमें इसमें मुरमुरा मिलाना है, तो आपके लड्डू बहुत अच्छे से बनेंगे। ना तो ये हार्ड होंगे और ना ही इतने नरम कि अपनी शेप खो दें। तो आप भी इसे बनाइए, खुद भी खाइए, अपनों को भी खिलाइए। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye, take care, see you again.